दोस्तों आप गर की construction में थोड़ा पैसा बचा सकते हो अगर खुद से labor hire करके काम करवाते हो तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं labor rates पे कि कुछ labor rate क्या होते हैं हम lump sum पे दे देते हैं कि RCC हमारे shuttering हमारा plaster हो जाएगा एक rate में बाकी फिर काम बचा, tiling work, plumbing, electric, paint work हर चीज का per scale feed क्या rate है इस समय मार्किड में और आपको contractor को क्या देना चाहिए जां labor hire car trader में क्या दियान देना चाहिए वो इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ तो सबसे पहले शुरुवात में हम करते हैं अगर हम material खुद से लाएं और construction के लिए labor rate पे contractor hire कर लें labor rate इस समय क्या चल रहा है? labor rate चल रहा है 220 रुपिया per square feet चल रहा है labor rate उस 220 रुपिया per square feet में वो कामे करके क्या क्या देगा? वो हमारी RCC work करके देगा हमारा पूरा foundation हो जाएगा हमारा column beam slab हमारे plaster work ये सब चीज़े करके देगा जब आप labor contractor hire करोगे तो आपको द्यान देना है कि उससे बात कर लेनी है labor तेरी रहेगी time इतने time में ये खतम होना चाहिए equipment सब उसके रहते हैं जो भी फावडा तगारी ये सब चाहिए चाहिए वो उसकी रहेंगी shattering उसकी रहती है और जब भी labor rate पे काम दो पहले बात करो और agreement कर लो labor rate हमारा clear हो गया 220 रुपया पर square feet अगर हम देंगे example ले ले लेते हैं 1000 square feet का गर है हमारा तो हमारा 220,000 रुपया किसमें खर्चा जाएगा RCC, brick work और plaster में यहां तक हम पहुंच गए फिर जो item 22 विलो होता है मतलब item 22 हमारे rate होगा जैसे हमें उसके बाद काम करवाना पड़ता है tile work अगर आप tile work के लिए labor hire करते हो किसी labor को material फिर से आपका रहेगा तो आपको 13 से 15 रुपया पर square feet के इसाप से उसको rate देना पड़ता है कितना 13 से 15 रुपय पर square feet हम example लेते हैं 1000 square feet का हमारा गर है और उसमें tiling होने वाली है कुछ 800 square feet क्योंकि बीच में दिवारे होगी के जगा हम tile नहीं करवा रहे 800 square feet तो 800 गुडा 15 हम करते हैं तो हमें मिल जाएगा कुछ 12,000 रुपया हमारा खर्चा आएगा tile work के लिए यह lever का भी आपको rate पता चल गया 13 से 15 रुपय है फिर जब हम plumbing करवाते हैं हमारा bathroom का plumbing 1000 square feet है जाए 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 दो bathroom जाए एक bathroom उसमें होगा और kitchen की plumbing होगी अंदर बाहर की दोनो plumbing का जो इस समय rate चल रहा है गर के इसाब से अगर मैं बताओ 25 रुपया पर square feet और हमारा 1000 square feet का गर है अगर तो 25,000 तक हमारा एप्रॉक्स उसमें खर्चा आजाएगा किसका plumbing का जिसमें material pipe बगरा जो भी material plumbing का चाहिए वो हम लाके देंगे लेवर का rate यह आपको बता दिया फिर अगर आपको बिजली का काम करवाना है electric buck आपकी slab में जो conduct pipe डलती है switches होगे wiring होगे board होगे यह सब चीजें लगाने का जो इस समय rate चल रहा है वो चल रहा है लगा लो 20 रुपया पर square feet अगर हम पकड़ते है slab के हिसाब से 20 रुपया पर square feet है और हमारा 1000 square feet का अगर गर है तो 20,000 रुपया हमारा इसका खर्चा वो ले जाएगा बाकी जो पंक्खे लगाने है वो 100 रुपया पर नक के हिसाब से होता है बाकी जो बाकी आइटम वो अलग से इसमें wiring और वो चीज़ आगे फिर हमारा बह 20 प्लस पेंट अगर आपको गराना है अगर पेंटिंग का हम पकड़ के चले 25 रुपया पर square feet के हिसाब से रेट चल रहा है जिसमें आपको वो खिटकियों में भी पेंट करके देगा और आपके गर में भी और पांच रुपया पुट्टी का पकड़ के चलते हैं जिसमें 2 से 3 कोड़ वो आपको करके देगा मतलब 30 रुपय पर square feet इसमें पेंट प्लस पुट्टी का लेवर रेट चल रहा है और अगर 1000 square feet का अगर है तो आप लगा लीजी अंदाजा 30,000 रुपया आपका पेंट और पुट्टी का लेवर का खर्चा आजाएगा यह हो गया फिर रुपया पर square feet के हिसाब से समय market rate है लेवर रेट है बाकि आपको समान खुद से लाके देना है 60 रुपया और 1000 square feet का अगर ख़ग है तो 60,000 रुपया आपका किसका लगाने का खर्चा लेवर ले जाएगी यह हो गया लेवर रेट अगर इन आइटमों के काम हम करवाते हैं जिसमें हमारा RCC complete होगे फिनिशिंग भी खतम होगी फिर आता है अगर आपको ऐसे पर square feet के से higher नहीं करने है अगर आप ऐसे mystery लाते हो तो अगर जो normal construction के लिए mystery रहेगा जो आपको RCC, brick, work, plaster करके देगा वो 800 से 1000 रुपया पर डे के साब से लेता है 8 गंटे की shift करेगा फिर बात करते हैं कि अगर आपको इस जंजट में नहीं पढ़ना है लेवर का डेली नहीं देना है पर square feet में आपको दिक्कत आती है फिर एक आपके पास बचता है with material आप किसी को काम दे दो with material में क्या होगा labor उसकी रहेगी material उसका रहेगा बस आपको क्या ensure करना है quality और proper से time पे काम हो रहा है ये सब चीज़े देखने हैं तो लेकिन इसमें भी तीन चीज़े आती है इसमें तीन किसम के घर आपको देखने को मिलेंगे class A, B और C ये क्या है मतलब किस उस पे category ये की गई है ये की गई है quality और आपका काम मतलब कैसा गर बनाने जा रहे हो अगर हम पकड़ते है class C का जो गर रहता है जिसमें normal चीज़े यूज की जाएंगी ना कुछ ज़ादा elevation होंगी simple design होंगे 1000 square feet का अगर गर होगा तो आपको जो पर square feet कास्ट पड़ेगी 1400 से 1500 रुपया पर square feet कास्ट पड़ेगी आपका complete गर handover तक 14-15 लाख रुपय में बन जाएगा आपका class C का गर और class B में क्या हो गया जो category mostly medium class में लोग बनाते हैं गर जिसमें design भी रहेगा थोड़ा बहुत quality भी material की अच्छी रहेगी तो वो आपको 1600 से 1900 रुपया पर square feet में पड़ेगी जिसमें material और labor contractor की रहेगी जिसमें आपको बस quality देखनी है 1000 square feet का गर वो आपका 16-19 लाख रुपय में बनके ट्यार हो जाता है आपको चाबी देज जाएगी आप गर यूज कर सकते हो कितना 16-19 लाख फ इसमें आपका 1000 square feet का गर गर बनाने जाते हो आप तो आपका 20-25 लाख रुपया लग जाता है जिसमें हर चीज क्या की जाएगी मतलब branded use की जाएगी quality अच्छी होगी quality तो BC में भी use होती है लेकिन जैसे हम normal shoes लेते हैं वो वह ऐसा ही काम करता है Nike का shoes लेंगे वो भी काम करें अगर बस उस पर Nike की टिक लगी है वो दूसरे shoes पर नहीं लगी है यह चीज होती है तो इसकी help से यह जो labor rate में आपको बताया आप खुद decide कर सकते हो अगर आपको गर थोड़ा सस्ता बनाना है थोड़ा investment उसमें है पैसे कम लगें उस पे तो आप labor hire करके खुद करिए पर square feet में पढ़ो एक तो contract agreement बना लो दूसरा आप एक किसी engineer की राय ले लो कोई आपका कोई ना कोई निकल आएगा वो आपको थोड़ा बहुत area बता देगा आपके घर का कितने कितना कैसे पर square feet निकालना है अगर वो भी नहीं पता चलता है नहीं है कोई तो YouTube आपके लिए है हम ह कमेंट करो मैं पूरा clear आपको कर दूंगा description में हमारा WhatsApp नंबर रहते हैं वहां पर हर जगा अबलेवल हूँ free मैं सब चीज़े देता हूँ बस आप अच्छे से घर बनाईए टेंशन नहीं लीजिए थोड़ा investment प्लान करके आज ही अपना घर बनाना शुरू कर दो आप नही डे बनाईए झाना बगान देन लीजिए.